नमस्कार मैं हूँ आशा आपका स्वागत कती हूँ नेक्स्ट नाइन नियूस नेशन में जू तो इन दिनों हम सभी जानते हैं कि केंद्र सरकार लड़कियों की शादी की उम्रे 18 से 21 साल करने की तयारी में हैं ऐसी में बहुत सारे नेता इस पर विरोज जदा रहे हैं जिनमें से एक हैं ओवेसी उन्होंने केंद्र सरकार पर इधा निशाना साथते हुए कहा है कि 18 साल में जब लड़कि वोट दे सकती है तो अपना पार्टनर क्यों नहीं चुन सकती मैं आपको बता दूं कि केंद्र सरकार अगले हफ़े संसत के डोनों सद्नों में इससे जुड़ा बिल पेश कर सकती हैं इस दिल के पेश होने से पूर्व ही राजनीती गरम हो गई है ए आई एम के प्रमुक असुदीन ओवेसी नी मोदी सरकार पर विरोज जताते हुए कहा यह मोदी सरकार के पित्र सर्थात्मक्ता का एक पहुत अच्छा उधारन है 18 साल की उम्रे में एक भारतिय नागरिक अनुबंद पर हस्ताक्षर कर सकता है विवसाय शुरू कर सकता है पैधान मंतरी चुन सकता है और सांसर्दों और विधायकों का चुनाव कर सकता है मेरा मानना है कि लड़कियों की आई यू 21 से घटा कर 18 साल कर देनी चाहिए आने वाले नीजों के लिए पने रहिए और कॉमेंट बॉक्स में जरूर कॉमेंट करके बताएं कि इस पर आपकी क्यारा आए है धन्यवाद